Hello everyone, welcome to SSC 98। दोस्तों, आज की स्पेशल वीडियो में मैं लूसेंट कंप्यूटर का चैप्टर नंबर 11 को कवर करूंगा, जो संबंधित रहेगा Microsoft Windows से। तो अगर किसी भी आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें कि कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। और इस वीडियो में मैं फोर्टी प्लस क्वेश्चंस को कवर करने वाला हूँ, ठीक है, जो कि आपके आने वाली एग्ज़ाम के लिए काफ़ी बेस्ट साबित होंगे। तो बता दूं कि मैंने इससे पहले दस चैप्टर्स को ऑलरेडी कवर कर चुका हूं और आप उन वीडियोस को देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से जाके ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आज का ये इंपॉर्टेंट वीडियो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो हमारा क्वेश्चन नंबर वन रहेगा, सॉफ्टवेयर के किसमें कमांडो और ऑप्शन की सूचियाँ होती है? तो किसमें कमांडो और ऑप्शन की सूचियाँ होती है दोस्तों? तो याद रखना टूल बार में जो सॉफ्टवेयर रहता है इसके टूल बार में आपको देखने को मिलता है क्या, कमांड एवं ऑप्शंस की सूची। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ms office 2000 को किस कंपनी ने बनाया था? स्टार लगा लीजिए, ये पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। तो जो ms office 2000 है इसको बनाया गया था माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा, याद रखना इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि टेक्स्ट हाईलाइट करके एडिट या कॉपी क्लिक करने पर क्या होगा? टेक्स्ट हाईलाइट करके एडिट और कॉपी कर आ, क्लिक करने पर क्या होगा? तो टेक्स्ट डॉक्यूमेंट से कॉपी होकर क्लिपबोर्ड में रखा जाएगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर है यहाँ पर इसका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एप्लीकेशन से कॉपी किया गया डाटा किस में स्टोर किया जाता है? तो एप्लीकेशन से कॉपी किया गया डाटा याद रखना क्लिपबोर्ड में स्टोर किया जाता है। किसमें? क्लिपबोर्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल है हमारा कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक कौन थे? ये तो आई थिंक पता होना चाहिए आपको। तो पॉल एलन एम बिल गेट्स, ये दोनों ने किसके संस्थापक है? माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के। इसे याद रखना, पूछा गया क्वेश्चन है ये भी। अगला सवाल है कि माइक्रोसॉफ्ट है तो क्या है? तो याद रखना सॉफ्टवेयर विकास करने वाली एक संस्था है, कौन सी? माइक्रोसॉफ्ट। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर स्क्रीन पर ब्लिंक करने वाले प्रतीक को क्या कहते हैं? कंप्यूटर स्क्रीन पर ब्लिंक करने वाले प्रतीक को क्या कहते हैं? तो कर्सर कहते हैं। क्या कहते हैं? कर्सर। अगला सवाल, कटिंग और पेस्टिंग के साथ काटी गई मद अस्थायी रूप से किसमें स्टोर की जाती है?
तो यह स्टोर की जाती है क्लिपबोर्ड में, याद रखना। और वीडियो पसंद आ रहा है तो बोलना चाहूँगा एक लाइक जरूर करना, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपको हमेशा की तरह मिलती रहे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा कि विंडो 95 में प्रोसेसिंग के लिए राइट की जगह लिया जाता है। तो 95 में प्रोसेसिंग के लिए राइट की जगह क्या लिया जाता है? तो याद रखना वर्ड लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर की लाइट जलने के बाद उसे कार्यशील बनाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है बूट स्ट्रैप। क्या कहा जाता है? बूट स्ट्रैप, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन कि एक लोकप्रिय विंडोइंग इन्वायरमेंट विंडो थ्री माइक्रोसॉफ्ट द्वारा निर्मित की गई है, तो किस सन में इसे बनाया गया है? तो 1990 इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। ओके, अगला सवाल, दो कंप्यूटरों के बीच संबंध बनाने की तकनीक या सुविधा को क्या कहा जाता है? दो कंप्यूटरों के बीच संबंध बनाने की तकनीक या सुविधा को क्या कहा जाता है? तो याद रखना इंटरफेस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इंटरफेस। नेक्स्ट सवाल, किस कमांड के प्रयोग से प्रोग्राम से किसी भाग को हटाया जा सकता है? तो कौन सी कमांड के प्रयोग से? डिलीट के कमांड, ठीक है, डिलीट कमांड से हटाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि माउस के कर्सर की गति को घटाने एवं बढ़ाने के लिए किस ऑप्शन का प्रयोग किया जाता है? तो माउस के कर्सर की गति को घटाने या बढ़ाने के लिए हम यूज़ करते हैं कंट्रोल पैनल का। किसका? कंट्रोल पैनल का। नेक्स्ट सवाल है कि विंडोज़ सॉफ्टवेयर का निर्माण किया गया है। विंडोज़ सॉफ्टवेयर का निर्माण किया गया है तो किसके द्वारा? आईबीएम के द्वारा, याद रखना इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडोज़ 2000 को विकसित किया था किसने? तो माइक्रोसॉफ्ट ने, इसे भी याद रखना। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है हमारा कि एमएस विंडोज़ किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? तो किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है ये? जीयूआई, ठीक है, जीयूआई इसका सही आंसर होगा option number D. Next question है कि निम्नलिखित में से किसकी सहायता से हमें कंप्यूटर की उपयोगिता एवं जगह की उपलब्धता के बारे में पता चलता है?
तो किसकी सहायता से? माय कंप्यूटर की सहायता से। नेक्स्ट है कि ड्राइवर सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं होती है। किसमें नहीं होती है ड्राइवर सॉफ्टवेयर की ज़रूरत? तो विंडोज़ 95 में ड्राइवर सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं होती है। अगला सवाल, विंडोज़ 98 का विकास कब हुआ था? तो विंडोज़ 98 का विकास हुआ था 1998 में। ठीक है, आपको देख सकते हो ना, इससे नाम से पता चल रहा है 98, तो कब हुआ है? 98 में, 1998 में, इससे याद रख सकते हो आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि क्लोज बटन क्या है। क्लोज बटन बताना आपको क्या होगा। तो क्लोज बटन क्या है? इस पर क्लिक करने से डायलॉग बॉक्स डॉक्यूमेंट जो विंडो पर खुला रहता है बंद हो जाता है और विंडो जो टाइटल बार के अंत में मौजूद रहता है और एक से जैसा छोटा बटन होता है। तो ये उपयुक्त सभी इसका बारे में सही है क्लोज बटन के बारे में। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि स्क्रीन के बैकग्राउंड को किस नाम से जाना जाता है? स्क्रीन के बैकग्राउंड को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे जाना जाता है डेस्कटॉप के द्वारा, डेस्कटॉप के द्वारा। किसके द्वारा? डेस्कटॉप के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि शॉर्टकट और अन्य विशेष कार्यों के लिए कौन सी की और अन्य कीज के साथ कॉम्बिनेशन में प्रयोग की जाती है? तो किन दो कीज का कॉम्बिनेशन यूज़ किया जाता है शॉर्टकट और अन्य विशेष कार्यों के लिए, ये आपको बताना है। तो याद रखना कंट्रोल एवं ऑल्ट, इन दोनों का यूज़ ज़्यादातर होता है शॉर्टकट कीज में। ओके, नेक्स्ट सवाल, हेल्प मेनू किस बटन पर उपलब्ध होता है? हेल्प मेनू किस बटन पर उपलब्ध होता है? तो ये उपलब्ध होता है स्टार्ट बटन पर। किस पर? स्टार्ट बटन पर। अगला सवाल, आप अपने पर्सनल फाइल फोल्डर में रख सकते हैं, किस में रख सकते हैं? तो माय डॉक्यूमेंट में, माय डॉक्यूमेंट में रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडोज़ डेस्कटॉप पर किसके द्वारा विभिन्न एप्लीकेशन और डॉक्यूमेंट दर्शाया जाता है? तो किसके द्वारा? आइकन के द्वारा दर्शाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हार्ड डिस्क से डिलीट की गई फाइलें किस में भेजी जाती है? हार्ड डिस्क से डिलीट की गई फाइलें किस में भेजी जाती है? तो ये भेजी जाती है रिसाइकल बिन में। किसमें? रिसाइकल बिन इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस प्रकार के मेनू को ड्रॉप डाउन मेनू भी कहते हैं?
तो ड्रॉप डाउन मेनू किसे कहते हैं? पुल डाउन को। अगला सवाल, किसमें कमांडो की वे सूचियाँ है जो स्क्रीन पर प्रकट होती है? तो क्या होगा इसका सही आंसर? मीनू। मीनू इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मीनू पर प्रत्येक खालिस्तान एक विशेष कार्य करता है। तो मीनू पर प्रत्येक एक कमांड एक विशेष कार्य करता है, ठीक है। मेनू पर प्रत्येक कमांड एक विशेष कार्य करता है, ये इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि कंप्यूटर सिस्टम को कमांड भेजने के लिए किस स्क्रीन पर डिस्प्ले हुए चित्रों को और मेनू का प्रयोग करते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा कमांड आधारित user interface. Option number A इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा शब्द वर्तमान में प्रयुक्त विंडो के लिए वर्णन किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक्टिव एवं सक्रिय विंडो के लिए, एक्टिव या सक्रिय विंडो के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हार्ड डिस्क से डिलीट की गई फाइलें कहाँ भेजी जाती है? हार्ड डिस्क से डिलीट की गई फाइलें कहाँ भेजी जाती है? तो ये भेजी जाती है रिसाइकल बिन में, अभी आपको बताया, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि कॉपी कमांड कहाँ सेव करती है? कॉपी कमांड कहाँ सेव करती है? तो कहाँ सेव करती है? क्लिप बोर्ड में। क्लिप बोर्ड इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है कि विंडोज़ 95, विंडोज़ 98 और विंडोज़ एन टी किस नाम से जाने जाते हैं? तो किस नाम से जाने जाते हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम से, ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टास्क बार में क्या होता है? तो टास्क बार स्क्रीन के बॉटम पर होता है। कहाँ पर होता है? स्क्रीन के बॉटम पर, इसे भी याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सामान्यतः किसे लोकेटेड आइकन से आप रिसाइकल बिन में एक्सेस कर सकते हैं? तो क्या होगा इसका राइट आंसर? डेस्कटॉप पर। सामान्यतः डेस्कटॉप पर लोकेटेड आइकन से आप रिसाइकल बिन एक्सेस कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित तक recycle bin discarded items store करता है। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो ऑप्शन नंबर डी। तो क्या होगा? आपके खाली करने तक recycle bin recorded items store करता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल कि विंडोज़ एमई में एमई से क्या शब्द बनता है? विंडोज़ एमई में एमई से क्या शब्द बनता है? तो मिलेनियम इसका राइट आंसर होगा, मिलेनियम।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि सारे स्क्रीन पर विंडोज़ को डिस्प्ले करने वाले बटन को क्या कहते हैं? सारे स्क्रीन पर विंडोज़ को डिस्प्ले करने वाले बटन को क्या कहते हैं? तो मैक्सिमाइज। क्या कहा जाता है? मैक्सिमाइज। किस प्रकार का बार विभिन्न ड्रॉप डाउन मेनू के नाम या आइकन दिखाता है? तो मेनू बार। मेनू बार इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल देखते हैं कि किसी विंडो की साइजिंग में पहला कदम निम्नलिखित में से कौन सा है? किसी विंडो की साइजिंग में पहला कदम कौन सा होगा? तो कौन सा होगा? टाइटल बार पर पॉइंट करें, ये इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल कि पुल डाउन मेनू में फेडेड कमांड का क्या महत्व होता है? पुल डाउन मेनू में फेडेड या डीम हुई कमांड का क्या महत्व होता है? तो कमांड वर्तमान में एक्सेसिबल नहीं है, ये इसका मतलब होता है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट सवाल है कि विंडोज़ में add add program, add new hardware, modem आदि जैसे आइकॉन किस में रहते हैं? तो यह रहते हैं कंट्रोल पैनल में। किस में रहते हैं? कंट्रोल पैनल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूचना सूचना को डिस्प्ले करने और प्रोग्रामों को रन करने के लिए आयताकार जगह निम्न में से कौन सी है? तो कौन सी जगह होगी वह? विंडोज़। विंडोज़ इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है कि विंडोज़ एक्सप्लोर में फोल्डर की सामग्री देखने के लिए क्या करना चाहिए? तो क्या करना चाहिए? इस पर क्लिक करना चाहिए। ओके, तो उम्मीद है सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे और वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि हमारी इंपॉर्टेंट वीडियो आपको हमेशा की तरह मिलती रहे। और आपने पुराने वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर से वीडियो को देखेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे आपके आने वाले एग्जाम के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.